दोस्तों, ऑनलाइन शॉपिंग करते समय अगर कोई चीज़ हमसे गलती से ऑर्डर हो जाए या फिर जो भी हमने ऑर्डर किया है वो हमको नहीं चाहिए, वो हमने ऑफलाइन मार्केट से ले लिए या फिर वो चीज़ें हमको पसंद नहीं है, तो उस ऑर्डर को कैंसिल कैसे करें, या फिर ऑर्डर हमको रिसीव हो चुका है अब हमको वो पसंद नहीं आ रहा तो उसको रिटर्न कैसे करें, आज की वीडियो में दोस्तों इसी बारे में बात करेंगे। मेरा नाम है शाश्वत और आप देख रहे हैं आज Hindi Gyan. चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे कि flipkart ऐप से अगर आप कोई भी शॉपिंग करते हैं और आपको इसको या तो रिटर्न करना है या तो कैंसिल करना है तो ये हम कैसे कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम आगे अपने flipkart का ऐप हमने खोल लिया है और ऑर्डर को कैंसिल करने के लिए या फिर रिटर्न करने के लिए यहाँ से अकाउंट के ऑप्शन पे हमको आ जाना है। उसके बाद दोस्तों देखिए ये ऑर्डर सेक्शन आ रहा है, ये ऑर्डर का ऑप्शन है, इस ऑर्डर के ऑप्शन पे हमको क्लिक करना है। उसके बाद रिसेंटली हमने जो भी ऑर्डर किया है वो हमको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जैसे कि मैंने ये ऑर्डर किया है तो ये एक ऑर्डर हमको देखने को मिल जाएगा। तो इस पर जब हम क्लिक करेंगे दोस्तों तो देखिए मैं आपको सबसे पहले आपको बता दूं कि रिटर्न और कैंसिल में क्या अंतर होता है और रिटर्न करने का क्या तरीका है, कैंसिल करने का क्या तरीका है। दोस्तों देखिए कैंसिल करने के दो तरीके होते हैं। एक ये होते हैं कि आप अपने मोबाइल ऐप से जो भी मैं आपको बता रहा हूँ उस तरीके से आप जा कर के कैंसिल कर दें, या फिर एक दूसरा तरीका ये होता है कि आप ऑर्डर आने दीजिए, जब ऑर्डर आपके पास आ जाए, जब आपके गेट पे आ जाए, फिर उसको आप एक्सेप्ट करने से मना कर दीजिए कि ऑर्डर हम नहीं लेंगे, तो वो ऑर्डर भी कैंसिल हो जाता है। लेकिन ये प्रोसेस लंबा होता है। मान लीजिए आपका पैसा फंसा है, आपने पैसा पेमेंट किया है, चार दिन पाँच दिन दस दिन में ऑर्डर आएगा, फिर आप कैंसिल करोगे, फिर पैसा आएगा, तो ये एक लंबा प्रोसेस होता है। इसलिए मैं आपको बताऊं कि आप कैसे इस ऐप से यहाँ से आप कैसे ऑर्डर को कैंसिल कर सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा जब ऑर्डर हमको रिसीव हो जाता है तो भी हमारे पास एक रिटर्न का ऑप्शन होता है। अगर वो मुझे पसंद नहीं तो हम रिटर्न भी कर सकते हैं। तो इस ऑर्डर पे जब हम क्लिक करेंगे, देखिए ये अभी हमारे पास अभी आया नहीं है। दोस्तों कैंसिल करने के लिए यहाँ पे देखेंगे आप कि नीचे एडिट ऑर्डर का ऑप्शन आ रहा है, एडिट ऑर्डर और नीड हेल्प का। तो जब आप एडिट ऑर्डर पे क्लिक करेंगे तो या तो इसमें एडिट ऑर्डर का ऑप्शन आ रहा होगा, या तो इसमें कैंसिल ऑर्डर का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा, या फिर आप इस नीड हेल्प के ऑप्शन पे भी क्लिक करके ऑर्डर को कैंसिल करने के लिए बोल सकते हैं। लेकिन जब यहाँ पे देखिए एडिट ऑर्डर का जब ऑप्शन आता है तो एडिट ऑर्डर पे जब हम क्लिक करेंगे तो I want to cancel my order है, ये यहाँ पे आता है। तो दो तरीके, यहाँ पे एडिट ऑर्डर या तो लिख के आएगा या तो लिख करके आएगा रिटर्न या फिर कैंसिल। तो मेरे में एडिट ऑर्डर आ रहा है तो इस पर हम क्लिक करके I want to cancel my order पे क्लिक कर दूंगा। ये करने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे आप फिर से पूछ रहा है, कन्फर्मेशन है कि if you want कि if you cancel now you may not be able to avail deal again, तो do you still want to cancel it, पूछ रहा है कि आपको कैंसिल करना है। तो आपको यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन है, एक आ रहा है कैंसिल ऑर्डर, एक आ रहा है डोंट कैंसिल। तो कैंसिल वाले ऑर्डर पे, कैंसिल ऑर्डर वाले ऑप्शन पे यहाँ पे हमको क्लिक कर देना है। तो हमारा ऑर्डर देखिए कैंसिलेशन रिक्वेस्ट है। अब आपको यहाँ पे रीज़न पूछ रहा है, आप कोई भी एक रीज़न दे सकते हैं कि ऑर्डर आप क्यों कैंसिल कर रहे हैं, कि आपको डिलीवरी एड्रेस चेंज करना है या फिर आपका प्राइस है वो नहीं सही लग रहा है या फिर जो भी है, माई रीज़न नॉट लिस्टेड करके भी, या फिर यहाँ पे आप कुछ लिख करके कोई भी एक ऑर्डर यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पे आप एड्रेस कर और यहाँ पे आप डिलीट कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद सबमिट रिक्वेस्ट पे क्लिक कर देंगे दोस्तों। सबमिट रिक्वेस्ट पे क्लिक करने के बाद कैंसिलेशन कंफर्म यहाँ पे लिख करके आ रहा है, हमारा अब ऑर्डर जो है वो सक्सेसफुली कैंसिल हो चुका है दोस्तों। चेक स्टेटस पे जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमको ऑर्डर का देखिए स्टेटस जो अभी तक दिखा रहा था कि डिलीवरी डेट एक्सपेक्टेड जो भी दिखा रहा था कि कब तक ये डिलीवर होगा, ये अब चेंज हो गया और अब यहाँ पे दिखा रहा है कि कैंसिल्ड रेड कलर से, तो यानी कि अब आपका ऑर्डर सक्सेसफुली कैंसिल हो चुका है। इसी तरीके से ठीक जब हम रिटर्न करते हैं कोई भी प्रोडक्ट तो भी हमको इसी जगह पर रिटर्न का एक ऑप्शन रहता है जिस पर हमको क्लिक करना रहता है और जो भी अपना रीज़न है वो रीज़न अपना डालना रहता है कि किस रीज़न से हम इस ऑर्डर को कैंसिल करना चाहते हैं। वहाँ पे हमको क्लिक करना है। उसके बाद हमारे पास एक पिकअप रिक्वेस्ट जनरेट हो जाती है, यानी कि अगर मैंने आज कैंसिल किया तो कल हमारे पास डिलीवरी बॉय आएगा और वो आपका पार्सल वो लेकर के जाएगा और उसके अगले दिन आपको आपकी पेमेंट मिल जाएगी। फिर उसी दिन तुरंत ही आपको उसकी जो भी पेमेंट जो भी पैसा है वो आपके बैंक अकाउंट में मिल जाएगा। तो दोस्तों I hope आपको समझ में आया होगा कि किस तरीके से फ्लिपकार्ट ऐप में हम ऑर्डर को कैंसिल कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आपका कोई भी सवाल या सुझाव इस वीडियो से रिलेटेड तो ज़रूर हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और हम फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।